हेलो फ्रेंड्स, हम लोग टॉपिक कर रहे हैं Motion. इससे प्रीवियस वीडियोस में हम लोगों ने Motion के बारे में, उसके डेफिनेशन, उसके जो है प्रकार, कितने टाइप्स के मोशंस होते हैं उसके बारे में पढ़ा। फिर हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट जो है कि स्पीड, velocity, distance, displacement, इन सब के बीच में क्या अंतर होता है इसके बारे में पढ़ा। और भी बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स हम लोगों ने पढ़े जो हमारे एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए हम लोग जो Motion चैप्टर है इसी चैप्टर को आगे कंटिन्यू करते हुए आज के वीडियो में हम लोग कुछ आगे के क्वेश्चंस पढ़ना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो चलिए <clears throat> सबसे पहले हम लोग जो Motion में आज के टॉपिक करेंगे उसमें सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि एवरेज स्पीड क्या होती है। हालांकि पिछले वीडियो में हम लोगों ने स्पीड के बारे में पढ़ा, velocity के बारे में पढ़ा। ठीक है, जिन लोगों ने वीडियोस देखे होंगे उन लोगों को पता होगा कि जो हमारा स्पीड है वो क्या है, कैसे उसकी डायमेंशंस होती है, किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक सब लोग कॉपी में नोट कीजिए, एवरेज स्पीड। एवरेज स्पीड क्या पढ़ेंगे? एवरेज स्पीड मतलब औसत चाल, औसत चाल। ठीक है, औसत चाल। चलिए, अब तक आप लोगों ने ये चीज़ पढ़ी, स्पीड के बारे में हम लोगों ने काफ़ी कुछ पढ़ रखा है पिछले सारे वीडियोस में। स्पीड होती क्या है, उसका फॉर्मूला क्या है, डायमेंशंस के बारे में पढ़ा, क्वेश्चंस किस तरीके से आते हैं ये भी पढ़ा, इसकी वैल्यू कैसी होती है ये भी पढ़ा। ठीक है, तो जिन लोगों ने नहीं देखा है वो प्लेलिस्ट में जाकर के पिछले वीडियो देखें। देखो बच्चों, अगर आप लोगों का कंसेप्ट पिछला नहीं क्लियर होगा तो आगे जब आप लोग बढ़ते जाएंगे तो आप लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है। हालांकि मैं कोशिश करती हूँ कि मैं रिवीजन करते करते आप लोगों को जो पिछले वीडियो के छूटे हुए हैं या जिन लोगों ने नहीं देखा होगा उनके लिए मैं रिपीट भी करती रहती हूँ। लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं बच्चों जो नेक्स्ट वीडियो में यूज़ नहीं हो पाती हैं, तो वो आप लोगों को पिछले वीडियो में देखने की ज़रूरत है। चलिए, यहाँ फ़िलहाल हम लोग बात कर रहे हैं कि एवरेज स्पीड क्या होती है, औसत चाल क्या होती है। तो अगर मैं औसत चाल की बात करूं तो हम लोगों ने <clears throat> पढ़ा था कि जो स्पीड होती है वो distance travel upon time होती है। ठीक है, तो फिर ये नई बला जो हमारी औसत हो गई, औसत या एवरेज जो स्पीड हो गई, औसत चाल हो गई, इसका क्या मतलब हो गया? तो बच्चों ये भी क्या होती है, इसका सब लोग फॉर्मूला लिखें, total distance, total distance, total distance travelled, total distance travelled, ठीक है, अपॉन टोटल टाइम, ठीक है, अपॉन टोटल टाइम। ठीक है, मतलब कुल दूरी, ठीक है, मतलब कुल दूरी जितनी तय करी, आई बात समझ में, अपॉन कुल समय कितना लगा, आई बात समझ में, ठीक है। तो अगर मैं बात करूंगी आप लोगों के बच्चों कि जो हमारी एवरेज स्पीड होती है, औसत चाल होती है, अगर औसत साल को, चाल को हमें डिफाइन करना होगा तो हम क्या कहेंगे, जितना हमने पूरा टोटल इनिशियल पॉइंट, मतलब जो हमारा प्रारंभिक बिंदु है, इससे लेकर के फाइनल बिंदु तक जितना हम लोगों ने टोटल डिस्टेंस कवर किया है अपॉन हम लोगों ने उसको कवर करने में जितना समय लिया है, वही हमारा क्या हो जाता है, <clears throat> औसत चाल हो जाती है। जैसे अगर मैं एग्जांपल के तौर पे आप लोगों से बात करूं, सपोज करिए पॉइंट ए है, ठीक, यहाँ से कोई चला यहाँ तक गया पॉइंट बी तक, ठीक है, जिसमें कि इसकी टोटल डिस्टेंस जो है वो सपोज कर लीजिए तीस किलोमीटर है। कितनी है, तीस है, ठीक है। बी से फिर क्या हुआ, सी तक गया, ठीक। अगेन उसने कितना ट्रैवल किया, तो अगेन उसने ट्रैवल किया बच्चों तीस किलोमीटर, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। आगे बात समझ में। अब अगर मैं आपसे बात करूं कि जो है कि अब इसने इसको ट्रैवल करने में टाइम कितना लिया, ठीक है, तो सपोज करो इसने दो घंटे लिए, इसने सपोज कर लो कि चलो भाई वन आवर लिया, ठीक है। इसने इस डिस्टेंस को ए से बी जाने में कितना लिया, तीस किलोमीटर, ठीक है, लेकिन ये बी से सी जाने में तीस किलोमीटर डिस्टेंस है उतना ही उसने कवर किया है, लेकिन उसने कितना टाइम लिया है, एक घंटा, ठीक है। अब मैंने आपको सिर्फ एक तरीके से ये समझिए कि आप लोगों का क्वेश्चन है, ठीक है, इस टाइप का अगर क्वेश्चन दे दे तो हम कैसे समझेंगे कि जो हमारा टोटल डिस्टेंस या टोटल टाइम क्या है, ठीक है। तो चलिए <clears throat> अब आपको यहाँ पे साफ-साफ समझ में आ रहा है कि हमने अगर ये चीज़ दे करके आपसे ये कह दी कि आप हमें बताइए कि एवरेज स्पीड क्या होती है, एवरेज चाल क्या होती है, तो हमें ये चीज़ पता है कि इसका फॉर्मूला होता है total distance upon total time. आई बात समझ में। तो अब बच्चों देखो कि अगर मैं यहाँ पे इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्वेश्चन को सॉल्व करूँ, तो अगर मैं कहूँगी कि भाई हमारी औसत चाल के लिए टोटल डिस्टेंस, तो टोटल डिस्टेंस मतलब ये वाली भी डिस्टेंस और हमारी ये वाली भी डिस्टेंस है ना। तो मतलब ए से लेकर के, मतलब इस ए से लेकर के सी तक टोटल जितना डिस्टेंस कवर किया अपॉन टोटल टाइम जितना लिया, ठीक है। तो अगर <clears throat> हम इसकी बात करेंगे तो देखो भाई क्या हो जाएगा, यहाँ से इसने ए से बी तक में तीस किलोमीटर और यहाँ पे इसने आगे के तीस किलोमीटर, है ना, मतलब टोटल उसने कितना, अ, जो है कि डिस्टेंस कवर किया। देखो भाई ये तीस किलोमीटर, यहाँ पे ये कितना है, ये भी थर्टी किलोमीटर, मतलब थर्टी थर्टी किलोमीटर अपॉन उसने टाइम कितना लिया, दो घंटे, पहले के लिए और वन आवर दूसरे के लिए, मतलब ए से लेकर के बी के लिए उसने कितना कवर किया, तो कहोगे आप कि तीस किलोमीटर तो डिस्टेंस कवर करी और उसके लिए जो समय लिया है वो दो घंटे लिए हैं। बी से सी तक के लिए जो डिस्टेंस कवर किया वो भी उसने तीस किलोमीटर ही लिया, लेकिन उसके लिए समय उसने एक ही घंटा लिया। ठीक है, तो चलिए अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी अपॉन थ्री, मतलब कितना हो जाएगा, ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर, है ना, ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। आई बात समझ में? तो देखो कितना आसान है भाई, है ना, कि अगर हम एवरेज स्पीड की बात करेंगे तो हमने एवरेज स्पीड की बात क्या करी कि उसका जो फॉर्मूला होता है बच्चों वो क्या हो जाता है कि जो हमारा प्रारंभिक बिंदु, मतलब जिस तरीके से जो यहाँ से जो इनिशियल पॉइंट है यहाँ से लेकर के जो इसके फाइनल पॉइंट मतलब सी तक पूरा, सिर्फ बी तक की हम बात नहीं करते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे क्या बात करी कि हमने टोटल डिस्टेंस जितना कवर किया तो हमारा फाइनल पॉइंट यहाँ पे क्या हुआ, ये बी थोड़ी हुआ। ठीक है, फाइनल पॉइंट जो हमारा हुआ, जो अंतिम बिंदु हुई वो हमारी सी हुई, इसलिए यहाँ से लेकर के टोटल यहाँ तक के बिंदु का जो हमारा डिस्टेंस है, इसीलिए मैंने इसको देखिए यहाँ पे अलग-अलग लिखा है कि मतलब ए से लेकर के बी तक, ए टू बी तक की ये डिस्टेंस है और ये जो है बी से सी तक की डिस्टेंस है। आई बात समझ में? मतलब ये ए से लेकर के सी तक पूरा डिस्टेंस अगर हमारे हमें निकालना है तो ए से बी तक के डिस्टेंस और बी से सी तक के डिस्टेंस और इन दोनों में जितना इन लोगों ने टाइम लिया है वन आवर और टू आवर, जब हम इसको ऐड करके इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारा टोटल जो है कि स्पीड जो है एवरेज स्पीड औसत चाल हमारी निकल करके आ जाएगी। तो ये बात तो हुई बच्चों हमारी एवरेज स्पीड की। ठीक है, अब हम अगर बात करें, हालांकि इसको आप सब लोग नोट कर लीजिए जो उन लोगों ने नोट नहीं किया, और एग्जाम्पल में इस क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए। बाकी आगे एवरेज स्पीड से एवरेज velocity जो भी हम पढ़ेंगे उससे क्वेश्चंस हम लास्ट सेशन में जब वीडियो सब खत्म हो जाएंगी, Motion चैप्टर खत्म हो जाएगा, तो वहाँ पे हम लोग इसके बारे में क्वेश्चंस को करेंगे। ठीक है, तो चलिए, तो हमने एवरेज स्पीड को समझ लिया कि जो हमारी औसत चाल होती है वो क्या होती है, और क्वेश्चंस भी बच्चों ऐसे ही आते हैं, बस घुमा देंगे लेकिन कंसेप्ट आपका यही होगा, इसी तरीके के क्वेश्चंस होते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं एवरेज velocity की। ठीक है, एवरेज velocity, velocity के बारे में भी काफ़ी कुछ हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है, तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ये चीज़ बताते रहिए कि जो हमारी एवरेज velocity होती है वो क्या होती है। ठीक है, अगर हम एवरेज velocity होती है, अगर आपको एवरेज velocity अभी नहीं समझ में है तो आप एटलीस्ट मुझे ये तो बताइए कि जो velocity होती है, velocity होती क्या है। ठीक है, एवरेज velocity होती क्या है।
चलिए एवरेज velocity, एवरेज velocity, चलिए फटाफट आप लोग हमें बताइए कि जो हमारी एवरेज velocity होती है, औसत वेग, औसत वेग, औसत वेग ये क्या होती है। देखो अगर मैं इसके फॉर्मूले की बात करूं बच्चों, तो हमारा जो वी एवरेज होता है इसको लिखते हैं u plus v upon two, ठीक। अब जिन बच्चों ने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं अब वो तो इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे कि मैडम u क्या है v क्या है, और जिन लोगों ने पिछली वीडियो देखी है उनको ये चीज़ क्लियर होगी कि इसमें u क्या है और v क्या है, ठीक है। तो जो हमारी एवरेज velocity होती है बेटा वो क्या हो जाती है, u मतलब इनिशियल पॉइंट, हमारी जो प्रारंभिक पॉइंट है, प्रारंभिक बिंदु वो प्लस हमारी v मतलब जो हमारी फाइनल वैल्यू है उसको हम क्या कहते हैं कि वो हमारा क्या हो जाता है, वो हो जाता है हमारा v से डिनोट करते हैं। तो आप लोग आज फिर से इसको लिख लीजिए। जो हमारा u होता है ये होता है इनिशियल पॉइंट, मतलब जहाँ से हमारी वस्तु या व्यक्ति जो हो वो क्या करता है, चलना स्टार्ट करता है, ठीक है, आरंभिक बिंदु, ठीक। और हमारा जो अगर v की बात करते हैं तो v हो जाता है फाइनल पॉइंट, ठीक है, ये क्या हो जाता है फाइनल पॉइंट, मतलब अंतिम बिंदु। आई बात समझ में आई बात, ठीक है, ये हो गया। चलिए तो यहाँ पे क्या हो गया भाई कि जो हमारा एवरेज velocity होता है, ये इनिशियल पॉइंट जितनी होती है उसको हम ऐड कर देते हैं फाइनल बिंदु में, और उसको अगर हम डिवाइड कर देते हैं, भाग करते हैं किससे, दो से, तो ये हमारी एवरेज velocity जो होती है, औसत वेग हमारा निकल के आ जाता है। अब देखो भाई इससे क्वेश्चन किस तरीके से बनता है, ठीक है। तो अगर इससे क्वेश्चन बनाना हो बेटा, तो जैसे सपोज कीजिए कि आप लोगों को u की वैल्यू मतलब इनिशियल पॉइंट आपका 20 मीटर पर सेकेंड दे रखा है, आई बात समझ में। अच्छा, मैंने आप लोगों को पहले ये भी चीज़ बताई थी कि जो हमारी u है, कई बार क्वेश्चंस में u नहीं दिया रहता है, इनिशियल पॉइंट ना दे करके सिर्फ फाइनल दे देगा, और फाइनल के बाद जो है कि यह आप लोगों को जो है अगर दे देता है तो आप कैसे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, इसके बारे में हम पिछले वीडियो में बात किए हैं, हालांकि अभी भी करेंगे, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा बेटा, तो ये हो जाएगा हमारा जो है, मान लो फाइनल पॉइंट हमारा v दे रखा है तीस मीटर पर सेकेंड। आई बात समझ में सबको? इनिशियल पॉइंट यू हमारा दे रखा है 20 मीटर पर सेकेंड, हमारा जो v होता है फाइनल बिंदु जो होती है हमारे, ये कह सकते हैं कि ये 30 मीटर पर सेकेंड दे दिया है। और क्वेश्चन आपसे पूछ लिया कि हमें एवरेज velocity औसत वेग बता दो। कितना आसान है, सिर्फ इसको हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले में पुट कर दीजिए। तो u की वैल्यू कितनी दे रखी है बेटा, 20, ठीक, v की वैल्यू कितनी दे रखी है, 30, और अपॉन में क्या दे रखा है भाई, 2। तो कितना सिंपल है इसको सॉल्व करना है ना। तो ये क्या हो गया आपका फिफ्टी अपॉन टू, मतलब ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक, ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड। ये क्या हो गया हमारा आंसर, ठीक है। तो हम लोगों ने एवरेज स्पीड पढ़ लिया, औसत चाल के बारे में समझा, एवरेज velocity पढ़ लिया कि अगर एवरेज velocity हमें किसी क्वेश्चन का फाइंड करने के लिए पूछता है तो किस तरीके का क्वेश्चन देता है। तो क्वेश्चन इसी तरीके का आता है। हालांकि एक क्वेश्चन घुमा करके दे सकता है बच्चों कि आप लोगों को कई बार जब क्वेश्चन जो है कि आप लोगों का बनेगा तो ऐसा कह देगा कि फाइनल पॉइंट तो आपको दे देगा लेकिन इनिशियल पॉइंट आपको नहीं देगा। उस केस में इनिशियल पॉइंट की वैल्यू आप हमेशा जीरो रखेंगे, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है, वो क्वेश्चन गलत नहीं होता है, वो आपको कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन दिया जाता है, ठीक है। तो अगर जहाँ पे आपको u की वैल्यू इनिशियल पॉइंट आरंभिक बिंदु नहीं दिया हो तो वहाँ पे आप हमेशा वैल्यू क्या रखेंगे, जीरो रखेंगे, और फाइनल पॉइंट तो आपको देगा ही देगा, ठीक है। तो इसके हेल्प से आप फाइंड कर लेंगे अगर एवरेज velocity निकालनी है तो आप कैसे निकालेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस पे बेस्ड क्वेश्चन हम लोग आगे करेंगे। अभी सिर्फ हम लोग उसको थोड़ा सा समझ रहे हैं कि फॉर्मूला क्या है, पॉइंट क्या है और क्वेश्चन कैसे बनेंगे। चलिए अब हम लोगों ने बच्चों थोड़े पिछले वीडियोस में बात कर रखी है मोमेंटम और इम्पल्स की। जिन लोगों ने प्रीवियस वीडियोस देखी है उनको ये चीज़ क्लियर होगी। तो अब हम बात करते हैं मोमेंटम। जिन जिनको पता है कमेंट बॉक्स में मुझे फटाफट आप लोग आंसर इसका बताइए कि जो मोमेंटम होता है वो क्या होता है, इसके बारे में आप लोग क्या जानते हैं, जबकि इसको यूनिट्स और measurement में हम लोगों ने पढ़ा है, इसके डायमेंशंस के बारे में भी पढ़ा है, ठीक है। तो हमारा जो मोमेंटम होता है, मोमेंटम है ना, मोमेंटम मतलब हम बात कर रहे हैं किसकी, तो मोमेंटम हम मतलब बात कर रहे हैं संवेग की, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं हम, संवेग की बात कर रहे हैं, संवेग, संवेग, ठीक है, मोमेंटम संवेग। देखो भाई जिन बच्चों ने पहले पढ़ा होगा तो हमने इसके फॉर्मूले को डिस्कस किया था कि जो मोमेंटम होता है, जो संवेग होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा समझते हैं बेटा कि जैसे सपोज कर लीजिए ये कोई वस्तु दे रखी है, ठीक, कुछ भी है ये एक्स वाई जेड, सपोज करिए एक बॉल है, तो इसका कुछ मास तो होगा ही, है ना। अगर हम ये है, ये कोई बॉल है, इसका क्या होगा, अपना मास होगा, ठीक, मतलब द्रव्यमान होगा इसका, ठीक है, द्रव्यमान होगा। अब बेटा इस पे जब कोई चीज़ की मूवमेंट होगी तो ये कुछ हिसाब से कुछ मतलब कुछ डिस्टेंस तक इसकी वैल्यू क्या होगी, मूव करेगी, मतलब इसमें क्या होगा, velocity होगी। जब velocity होगी तो मैं ये कह सकती हूँ कि जो हमारा मोमेंटम होता है बेटा, जो मोमेंटम है इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, फटाफट बताइए। अब तो आप लोगों को आइडिया लग ही गया होगा और हम लोगों ने तो इसके बारे में पढ़ भी रखा है। तो जो हमारी संवेग की वैल्यू हो जाती है बेटा, इसका फॉर्मूला हो जाएगा मास इंटू velocity. क्या हो जाएगा, मास इंटू velocity, क्योंकि हमने यहाँ पे मास जो द्रव्यमान है और जो v है जो है हमारा velocity, उसी के बारे में ही तो बात करी है। तो इसका फॉर्मूला बन गया मास इंटू velocity, ठीक। अब मैं इससे बात के आपके बात करूं एसआई यूनिट, जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। एसआई यूनिट की बात करूं तो हम लोगों ने यूनिट्स और जब measurement पढ़ रहे थे तो हम इसका एसआई यूनिट निकालना भी सीखे थे कि कितना आसान होता है इसका एसआई यूनिट निकालना। जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ पे एसआई यूनिट, अगर मैं मास की बात करूं बेटा, तो हमें क्या पता है कि जो हमारे मास होती है उसको हम किस में लिखते हैं, केजी में लिखते हैं। ये हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है, केजी। अब अगर मैं बात करूं velocity की, तो velocity के लिए बेटा हम लोग जो डायमेंशंस लिखते हैं वो हमारा क्या हो जाता है, मीटर पर सेकेंड। इसके लिए क्या लिख देते हैं, मीटर पर सेकेंड। आई बात समझ में? तो अब देखो भाई एसआई यूनिट इसकी कितनी हो गई, केजी मीटर पर सेकेंड, ठीक। तो मोमेंटम जो संवेग होता है इसका जो हमारा एसआई यूनिट हो गया वो कितना हो गया, तो वो हो गया हमारा केजी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा, बड़ा आसान सा है, ठीक है। मतलब हमारा यहाँ पे जो है ये मास है, तो मास हमारा जो दे रखा है तो मास को हम किस में लिखते हैं भाई, उसको लिखते हैं हम केजी में। आई बात समझ में? इसको हम केजी में लिखते हैं। velocity का होता है मीटर, जो है कि मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो आगे बात समझ में, तो मतलब केजी मीटर पर सेकेंड, ये हमारे क्या बन गई, मोमेंटम की एसआई यूनिट हो गई। चलो भाई ठीक है, बहुत आसान हुआ। अब हम इसी में बात कर लेते हैं इसके डायमेंशन की, कि इसका डायमेंशन क्या है। तो बच्चों आप देखो, जो हमारा मास होता है, मास का डायमेंशन की अगर हम बात करें तो हम लोगों ने, चलो यहाँ पे हम बना देते हैं मास, into velocity, mass into velocity, ठीक है। अब देखो हमने मास के लिए क्या कहा था कि मास का तो डायमेंशन क्या होता है, एम ही होता है, ठीक। और velocity का जो डायमेंशन है हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि इसका जो हो जाता है, इसका डायमेंशन जो होता है वो होता है एल टी माइनस वन। आई बात समझ में, एल टी माइनस वन। तो मतलब अगर मैं ये चीज़ कहूँ कि जो मोमेंटम होता है हमारा, जो संवेग होता है, उसके अगर मैं डायमेंशन की बात करूँ तो आपका क्या हो जाएगा, इसका डायमेंशन हो जाएगा M L T minus one. किसी को डाउट? ठीक है, यही इसकी क्या हो जाएगी, डायमेंशन। ठीक है, किसकी डायमेंशन हो जाएगी भाई ये, तो ये डायमेंशन हो जाएगी आपकी संवेग मोमेंटम की। ठीक है, तो हम लोगों ने मोमेंटम के बारे में भी समझ लिया कि मोमेंटम बेसिकली होता क्या है। तो मोमेंटम जो है बेटा कोई द्रव्यमान, कोई मास होगा जिसमें जितनी velocity हुई होगी उसको हम उससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, मतलब मास इंटू velocity. फिर हमने बात करी भाई जो मास होता है, जो द्रव्यमान होता है, उसको हम केजी में डिनोट करते हैं, एसआई यूनिट इसकी केजी होती है, velocity की जो होती है वो मीटर पर सेकेंड होती है। जब इन दोनों को मिला देंगे तो ये दोनों बन जाएंगे मोमेंटम संवेग को हमारा एसआई यूनिट, मतलब केजी मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब हमने बात करी इसके डायमेंशंस की, तो देखिए डायमेंशंस निकालना भी कितना आसान हुआ। हम लोगों ने मास को किससे डिनोट कर दिया, एम से, और velocity को कर दिया, इसका dimension L T minus one होता है। जिनको नहीं पता है वो प्रीवियस वीडियो यूनिट्स और measurement में डायमेंशंस जिसमें हम लोगों ने किया है उसको जा कर के आप लोग वहाँ पर देख लीजिए। ठीक है, तो आप लोगों को ये पता चल जाएगा कि एल टी माइनस वन कैसे आया। ठीक, तो इसका डायमेंशन जो हो गया बेटा वो हो गया M L T minus one. इसको नोट कर लीजिए। फिर आगे हम बात करते हैं इम्पल्स की, और फिर हम देखेंगे कि जो मोमेंटम है और इम्पल्स है इसमें थोड़ा सा कुछ तो सिमिलरिटी है, कहाँ है उस चीज़ को हम देखेंगे। चलिए, तो आप इसको जो है कि नोट कर लीजिए। बाकी हम लोगों ने इम्पल्स के बारे में पहले भी थोड़ा पढ़ रखा है, आवेग के बारे में थोड़ा हम लोगों ने पढ़ रखा है, तो आप लोग हमें बताइए कि इम्पल्स जो है वो क्या होता है, इम्पल्स क्या होता है, फटाफट बताइए। जो इम्पल्स होता है क्या होता है, पिछले वीडियो में जिन लोगों ने सभी वीडियोस को प्रॉपरली देखा है उनको ही बच्चों ये पता होगा कि हमारा जो इम्पल्स होता है वो क्या होता है। अगर हम बात करें इम्पल्स, इम्पल्स आवेग क्या होता है, आवेग हिंदी में। चलिए अब मैं अगर बेटा इम्पल्स की बात करूं तो इम्पल्स मैंने आप लोगों को बताया था कि जब किसी भी चीज़ पे शॉर्ट टाइम के लिए जब फोर्स लगता है, है ना, मतलब किसी भी कोई भी चीज़ हो उस पर जब बहुत शॉर्ट इंटरवल के लिए, बहुत छोटे समय के अंतराल के लिए जब फोर्स लगता है तो उसे ही हम क्या कहते हैं कि हमारा इम्पल्स होता है। जिसमें हम लोगों ने एग्जाम्पल दिया था कि जब कोई चांटा खाता है तो वो एग्जाम्पल किसका हुआ, इम्पल्स का। मतलब बड़े ही शॉर्ट टाइम के लिए फटाक करके पड़ता है, लेकिन लगती जोर की है, है ना। तो ठीक है, तो हम यहाँ पे बात करेंगे कि हमारा जो इम्पल्स होता है ये short interval, short interval, short interval के लिए जो फोर्स लगता है, force for, force for short interval, ठीक है, मतलब छोटे अंतराल के लिए, छोटे अंतराल के लिए, छोटे अंतराल के लिए, छोटे अंतराल के लिए लगा हुआ, लगा हुआ बल, है ना। तो अगर मैं इम्पल्स को डिफाइन करूँगी कि क्या होता है, तो हम ये कहेंगे कि मैम जो फोर्स हमारा होता है शॉर्ट इंटरवल के लिए, मतलब बहुत छोटे टाइम के लिए जो बल हमारा फोर्स लगता है वही हमारा कहलाता है इम्पल्स। तो इम्पल्स अगर हमने ये डेफिनेशन समझ ली तो हमें ये भी समझ में आ गया होगा कि इसका फॉर्मूला क्या बनेगा। तो जो इम्पल्स होता है बेटा, इसका जो फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला हो जाता है फोर्स इनटू टाइम, है ना, फोर्स इनटू टाइम मतलब बल गुणे समय। आई बात समझ में? ये बात आप लोगों को क्लियर हो गई कि इम्पल्स क्या होता है, force for short interval of time, short interval of time. यहाँ पे आगे ये भी लिख लीजिए, शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम, ठीक, शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम। ये तो हो गया बेटा हमारा जो है कि इम्पल्स का डेफिनेशन, ठीक। लेकिन अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो हमारा फोर्स जो है वो जो बहुत शॉर्ट टाइम के लिए लगा है वही हमारा इम्पल्स हो गया। अब मैं यहाँ अगर आपसे ये बात करूँगी कि भाई जो हमारा फोर्स है और टाइम हो गया, ठीक, डेफिनेशन समझे। अब मैं इसकी अगर एसआई यूनिट की बात करूँगी तो एसआई यूनिट अब आप लोग खुद से बनाइए, हमने आपको बनाना सिखा दिया है कि जो एसआई यूनिट होती है उसको किस तरीके से बनाते हैं। तो जो हमारा फोर्स होता है, हमें पता है कि फोर्स का जो एसआई यूनिट होती है ये होती है हमारी न्यूटन, और जबकि टाइम का क्या होता है सेकेंड। तो भाई इतना आसान हो गया न्यूटन सेकेंड, ठीक है। देखिए कितना आसान है इसका निकालना कि मतलब हमें क्या है, बस इन दोनों का पता है कि भाई फोर्स जो होता है इसकी एसआई यूनिट हमारी कितनी हो जाती है, न्यूटन होती है, और टाइम की हमारी सेकेंड हो जाती है, तो न्यूटन सेकेंड हो गया। आ गई बात समझ में। चलिए अब मैं इसके डायमेंशन की बात कर लेती हूँ कि भी जो हमारा इम्पल्स होता है इसका हमारा जो डायमेंशन होता है वो मुझे बताइए। तो आपने कहा कि मैम इसका जो फॉर्मूला होता है वो तो होता है फोर्स इनटू टाइम, है ना, मतलब बल गुणे समय, ठीक, कोई बात नहीं। मतलब हमें पहले फोर्स का लिखना पड़ेगा, तो फोर्स का बेटा कितना होता है, M one L one T minus two, आई बात समझ में। और टाइम का हम कितना लिख देंगे, तो टाइम हो जाएगा हमारा टी। अब यहाँ पे हम देखेंगे तो M one L one T minus one, ठीक है, आ गई बात समझ में। ये हमारा डायमेंशन बन गया। अब बेटा जो अभी हम लोगों ने पढ़ा मोमेंटम, अब आप लोग अपने कॉपी पलट के देखिए कि जो मोमेंटम का हमारा डायमेंशन बना था वो भी यही था, ठीक है, M one L one T minus one. और जो हमारा इम्पल्स का बना, इम्पल्स आवेग का, आवेग का भी डायमेंशन अब देखिए M one L one T minus one बना, ठीक है। तो ये चीज़ बेटा इन दोनों में सिमिलरिटी है। अब इसका यूज़ कहाँ होगा, ठीक है, तो यूज़ देखो बेटा क्या होता है कि जब आपको क्वेश्चन दिया जाता है एग्जाम में तो ये डायमेंशंस दे देता है, ठीक है, और कई बार ऑप्शन में दोनों चीज़ होती है या फिर बोथ कर देगा, तो आपको अगर पता होगा तो जब बोथ आंसर में आप देखेंगे कि उसमें मोमेंट और जो इम्पल्स होता है, आवेग और संवेग, तो दोनों के डायमेंशन सेम होती है। तो एक तो ये आपकी हेल्प हो गई, दूसरे आपको लर्न करने के लिए सिर्फ एक ही है और आंसर दोनों का सेम होगा। तीसरी बात बच्चों, आप लोगों को डायमेंशन रटने की ज़रूरत है ही नहीं। आप लोगों को मैंने देखिए कितना इजीली बताया कि किस तरीके से हमें निकालना है। बाकी जैसे फोर्स है तो जब डायमेंशन का चैप्टर जा कर के आप देखेंगे तो उसमें किस तरीके से डायमेंशन निकाला जाता है वो हमने बात करी है, ठीक है। चलिए ये तो हो गई हमारी जो है इम्पल्स और आवेग और संवेग की बात, ठीक है। और हम लोगों ने एक चीज़ ये भी देखी कि यहाँ पे जो हमारा इम्पल्स होता है वो क्या होता है। चलिए अब मैं आप लोगों को एक बड़ा आसान सा क्वेश्चन देती हूँ। अगर मैं क्वेश्चन और क्वेश्चन बच्चों देखिए, जिन लोगों को कंसेप्ट क्लियर होगा वही इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से कर पाएंगे, अन्यथा आप लोग उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे। जैसे अगर मैंने क्वेश्चन दे दिया कि एक कार मूव करती है, अ कार, चलिए क्वेश्चन फटाफट आप लोग नोट करिए कि क्वेश्चंस मैं क्या दे रही हूँ कि एक कार है, अ कार, ठीक है, सपोज करिए कि कोई कार है, वो क्या करती है, आपकी किसी डायरेक्शन में मूव करती है, ठीक है। चलिए एक कार है, अ कार मूव्स, लिखिए सब लोग, अ कार मूव्स, ठीक है। एक कार क्या करती है, सपोज कर लीजिए कि वो 60 मीटर, 60 किलोमीटर, 60 किलोमीटर ईस्ट में जाती है। ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा। 60 किलोमीटर वो सपोज करिए आपका ईस्ट में जाती है और 90 किलोमीटर फिर वो वेस्ट में जाती है, या फिर आप यूँ कह लीजिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे a car move 60 kilometre east and उसके बाद वो क्या करती है, 90 किलोमीटर बेटा कहाँ चली जाती है, वेस्ट में चली जाती है। ठीक है, क्लियर हो गया। तो अब मुझे बताइए कि इन दोनों के बीच में जो दूरी है, जो डिस्टेंस है, वो कितनी होती है। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन है कि फाइंड डिस्टेंस, फाइंड डिस्टेंस, दूरी। ठीक है, चलिए ये आप लोगों का क्वेश्चन है, क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। ऑप्शन है थर्टी किलोमीटर पर आवर, ठीक है, जो है thirty kilometre per hour, distance है किलोमीटर, थर्टी किलोमीटर। बी हो जाएगा आपका नाइन्टी किलोमीटर, सी हो जाएगा आपका वन फिफ्टी किलोमीटर, या फिर डी आप लोग सपोज करिए कि इसका ट्वेंटी फाइव किलोमीटर। चलिए ये क्वेश्चन है कि एक कार है वो मूव करती है sixty kilometre east, ninety kilometre west, है ना। तो अब आपको क्या बताना है, टोटल डिस्टेंस बताना है, मतलब जितनी दूरी उसने तय करी उस कार ने, उसको ऑप्शंस आपके यहाँ पे दिए हुए हैं। चलिए फटाफट सॉल्व कर दिए। जिन लोगों को अगर कंसेप्ट क्लियर होगा वो तो आंसर फटाफट करेंगे, जिन लोगों को आंसर ऑप्शन इसका क्लियर नहीं होगा वो इसका आंसर नहीं कर पाएंगे। ठीक है, चलिए अब बेटा मैं आप लोगों को एक चीज़ बताइए कि ये कार कहाँ जा, ये कार कहाँ जा रहा है, सिक्सटी किलोमीटर ईस्ट की तरफ, नाइन्टी किलोमीटर वेस्ट की तरफ। अरे भाई हम रीजनिंग नहीं पढ़ रहे हैं, तो ये तो क्वेश्चन हमें देखो कंफ्यूज करने के लिए दे दिया ना। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे कि मैम डिस्टेंस जब हमने पढ़ा तो हमने वहाँ पर डायरेक्शन तो कहीं पढ़ा ही नहीं, और यहाँ तक कि यहाँ पे ऑप्शन में भी आपने हमें जो है कि यहाँ पे नहीं दिया। अच्छा सपोज करो कि अगर मैं यहाँ पे नॉट कर दूँ, ठीक है, नॉट कर दूँ, लो अब मैं इतना जानती हूँ कि मेजोरिटी में बच्चों के जो आंसर्स होंगे वो आंसर्स क्या होंगे, नॉट. क्या होंगे, नॉट. मतलब क्या, क्यों भाई, क्योंकि सबको पता है कि मैम डायरेक्शन तो कहीं पे दिया ही नहीं है, तो बड़े खुश होकर के क्या दे देंगे कि आंसर क्या हो गया, नॉट, और फटाक से क्वेश्चन गलत। और आप ये भी सोच रहे होंगे कि मैम तो फिजिक्स पढ़ा रही हैं तो ये तो रीजनिंग का क्वेश्चन कैसे दे दिया, तो मैंने रीजनिंग का क्वेश्चन आपको बिल्कुल नहीं दिया है, मैंने सिर्फ आप लोगों को कंफ्यूज किया है। ठीक है, तो यहाँ मुझे डायरेक्शन से भाई कोई मतलब नहीं है। ठीक है, क्योंकि हमने क्या पढ़ा था कि जो डिस्टेंस होता है वो स्केलर क्वांटिटी होती है, मतलब मैग्नीट्यूड तो होता है लेकिन हमारा जो डायरेक्शन होता है उसमें नहीं होता है। तो मैंने आपसे पूछा क्या है, मैंने आपसे डिस्टेंस ही तो पूछी है, दूरी ही तो पूछी है, तो दूरी में क्या डायरेक्शन होता है, नहीं होता है। तो देखिए जिसको कंसेप्ट पता होगा वो फटाक से पकड़ लिया होगा आंसर, जिनको नहीं पता होगा वो नॉट करके आ जाएंगे, क्वेश्चन भी गलत करेंगे, नंबर भी गए।
आई बात समझ में? तो जो distance होता है ये स्केलर क्वांटिटी है, इसमें हमें किसी भी डायरेक्शन की कोई मतलब नहीं है। तो आप, आप सो सिंपल, टोटल distance आप 60 किलोमीटर 90 किलोमीटर, तो 60 किलोमीटर, ठीक है, इसको 90 किलोमीटर ऐड कर दीजिए फटाक से, टोटल distance आपका निकल के कितना आ गया 150 किलोमीटर। तो जिन लोगों ने भी 150 किलोमीटर दिया है आंसर बेटा, वो उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। और जिन्हों, जो लोग भी इस डायरेक्शन को देख के कंफ्यूज हो गए, इसका मतलब है कि उन्हें distance का कंसेप्ट ही नहीं क्लियर हुआ और आंसर भी गलत है। इसीलिए मैंने आप लोगों से कहा कि जितने भी पीछे के छूटे हुए हैं उनको रिवाइज करिए, कंसेप्ट को क्लियर करिए और उस हिसाब से क्वेश्चंस करिए। चलिए अगले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ने से पहले हम एक टॉपिक छोटा सा पढ़ लेते हैं, इक्वेशंस ऑफ Motion. ठीक है, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे भी क्वेश्चन बहुत बनते हैं, न्यूमेरिकल पोर्शन है ये। ठीक है, तो वो तीन इक्वेशंस जिन लोगों को भी Motion ऑफ इक्वेशन पता है वो कमेंट बॉक्स में फटाफट कमेंट कीजिए। चलिए, तो इक्वेशन ऑफ Motion की बात करें तो गति का समीकरण है ना, गति का समीकरण मतलब equation of motion, equation of motion, equation of motion. Actually बच्चों इस पे भी किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, equation of, equation of motion, गति का समीकरण, गति का समीकरण। चलिए अब मैं यहाँ पे बात करूँ बच्चों, तो जो इक्वेशंस ऑफ Motion होता है, समीकरण जो होता है Motion गति का, वो तीन दिया है। ठीक है, तीन बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो अगर जिनको पता है वो लिखो कमेंट बॉक्स में, ताकि हम भी देखें कि किसको किसको कितना समझ है और किसको पहले से क्या-क्या आता है। ठीक है, अब मैं गति ऑफ समीकरण की जो पहली बात करूँ तो पहली एक सपोज करिए क्या होती है हमारी, v equal to, v equal to u plus a t। आई बात समझ में, v equal to u plus a t। ठीक, अगला जो समीकरण है वो हो जाता है हमारा s equal to, s equal to u t plus half a t square. ठीक, तीसरे की बात करूं मैं तो ये हमारा हो जाता है two A S is equal to V square minus U square minus U square. ये बेटा देखो ये तीन समीकरण हैं, ठीक है, किसके, इक्वेशन ऑफ Motion के, जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अब यहाँ पे बहुत सारे वेरिएबल्स हैं जो आप लोगों को नहीं पता होगा, कुछ पता है। जैसे अगर मैं यहाँ पे v की बात करूँ तो ये क्या हो जाता है हमारा फाइनल पॉइंट, है ना, हम लोगों ने वीडियो के स्टार्टिंग से ही पढ़ रखा है, मतलब अंतिम बिंदु, अंतिम बिंदु। U की बात करें तो ये हो जाता है हमारा इनिशियल पॉइंट, इनिशियल पॉइंट, आरंभिक बिंदु, ठीक। चलो अब बात करते हैं बेटा यहाँ पे हमारा जो है एस, तो ये हो गया हमारा डिस्टेंस या फिर यूं कह लो दूरी, ठीक। अब बात करते हैं और क्या बचा भाई हमारा ए, ये क्या है acceleration, acceleration मतलब त्वरण, ठीक। अगला क्या बचा हमारा टी, तो टी हो जाएगा हमारा टाइम, ठीक है, समय, क्या हो जाएगा टाइम, समय, ठीक है बेटा। तो ये सब जो वेरिएबल्स है ये हमारा यही है। आगे बात समझ में कि हमारा जो v है, v हमारा फाइनल बिंदु है, ठीक है। और इसके बाद बात करें s की, तो s हमारा जो है displacement, अ, distance है, दूरी, ठीक है। और यहाँ पे a हमारा जो है ये acceleration है, त्वरण है, जिसके बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा भी है और क्वेश्चंस कैसे बनते हैं वो भी पढ़ा है। <coughs> इनिशियल पॉइंट हमारा u है ये, ठीक है। ये तो बेटा हो गया हमारा जो Motion है, जो हमारी गति है, उसके ये तीन समीकरण हैं। अब बात ये होती है कि इससे क्वेश्चंस कैसे आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों को देती हूँ, ठीक है। बाकी इसके बच्चों जो है इसकी डेरिवेशन भी होती है, फुल डेरिवेशन, लेकिन आप ये समझिए कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि थ्योरी पोर्शन तो आता नहीं है, आपका आता है एमसीक्यू, तो इसलिए मैंने इसका डेरिवेशन पूरा आप लोगों को नहीं कराया है, ठीक है। सिर्फ वो चीज़ करवाई है जो आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप एकेडमिक एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं कि आपको थ्योरी डिस्क्राइब करनी है, ठीक है। तो यही इंपॉर्टेंट है, इसी से क्वेश्चन और इसी पे बेस्ट क्वेश्चन होते हैं, मतलब कुछ तो इससे दे देंगे और बाकी हमें जो है कि पता चल गया, जैसे acceleration हो गया, distance हो गया, इन सब के वैल्यूज़ दे करके कुछ ना कुछ इसमें से फाइंड करने के लिए कहते हैं। हालांकि ये आगे की वीडियोज़ में हम इस पर क्वेश्चन करेंगे। चलिए अब अगर मैं इससे बात करूं बच्चों, तो इससे क्वेश्चंस किस तरीके के बनते हैं ये आता है। तो ये क्या होता है, जैसे यहाँ पे क्वेश्चन दे दिया, which is not an equation of, not an equation of motion. आई बात समझ में? Not an equation of motion. Option आपको जैसे सपोज करो ये दे दिया भाई कि v equal to u plus A T square, दूसरा ऑप्शन आप लोगों को दे दिया s equal to U T plus half of A T square, तीसरा ऑप्शन जैसे दे दिया आप लोगों को two A S is equal to V square minus U square, and D option दे दिया कि, अ, आपका जैसे सपोज कर लो ये दो हो गए, <coughs> ठीक है, तो जैसे यहाँ पे दे दिया इसने कि v equal to U plus A T, ठीक है, आई बात समझ में। देखिए हमारा यहाँ पे क्वेश्चन है कि which is not equation of motion, मतलब इन चारों में से कोई एक, क्योंकि हमारे, हमें पता ही है कि तीन हमने इक्वेशंस पढ़े हैं, तो इन तीनों इक्वेशंस में से अगर हम देखेंगे तो क्वेश्चन इस तरीके से भी आता है बच्चों बहुत सारे एग्जाम में, इसीलिए ये चीज़ याद होना आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है कि इसमें से कौन सी इक्वेशन ऑफ Motion नहीं है, ठीक है। तो आपको अगर याद होगा तो आप लोगों ने खुद ही देख लो यहाँ पे कि हमारा जो ये है v equal to U plus A T square नहीं है, क्या है v equal to U plus A T है सिंपल, लेकिन यहाँ पे t का स्क्वायर दे दिया, तो मतलब ये आंसर हमारा सही है, मतलब जो ये है ये इक्वेशन नहीं है हमारे जो है Motion ऑफ इक्वेशंस के, ठीक है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप लोग इसको नोट कर लो। अगले वीडियो में जब हम आएंगे तो हम इस पे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है, कि इस पे क्वेश्चंस कैसे बनते हैं। हालांकि ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बता दिया, इसके आगे भी वैल्यूज़ दे करके किस तरीके से क्वेश्चन पूछता है और एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आते हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन मैं अगर आप लोगों से कहूँ, अगला क्वेश्चन अगर मैं आप लोगों से कहूँ, force applied for short period of interval क्या होता है? अभी भी हम लोगों ने पढ़ा है, ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। Force applied on a body, question बताइए, force applied on a body for short interval of, short interval of time, short interval of time, मतलब यूं कहें कि समय के छोटे से अंतराल के लिए, समय के छोटे से अंतराल के लिए, समय के छोटे अंतराल के लिए, अंतराल के लिए छोटे अंतराल के लिए शरीर पर लगाए जाने वाला, शरीर पर लगाए जाने वाला, लगाए जाने वाला बल। बताओ भाई, अभी हम लोगों ने इसको पढ़ा है, कितने लोगों को तो ऑप्शन की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, फटाफट आंसर दे देंगे, लेकिन ठीक है मैं आप लोगों को ऑप्शन देती हूँ ताकि आप कंफ्यूज नहीं हो, या यूँ कह लीजिए कि ताकि आप कंफ्यूज हो जाए, ठीक है। तो अब ऑप्शन देती हूँ मैं आप लोगों को मोमेंटम, मोमेंटम, ठीक। दूसरा ऑप्शन हो गया इम्पल्स, ठीक है। तीसरा ऑप्शन हो गया स्पीड, स्पीड, और चौथा ऑप्शन हो गया आप लोगों का नॉट, मतलब इनमें से कोई है ही नहीं। चलिए फटाफट आंसर दीजिए आप लोग मुझे कि क्या आंसर होगा। जिन लोगों ने भी ध्यान से पढ़ाई करी है वो आंसर मुझे कर पाएंगे कि क्या आंसर होगा इसका। अगर किसी भी शरीर पे, किसी भी बॉडी पे बहुत शॉर्ट टाइम के लिए जब हम बल अप्लाई करते हैं, फोर्स अप्लाई करते हैं, तो वो हमारा क्या कहलाता है। शॉर्ट पीरियड के लिए जब फोर्स अप्लाई करते हैं तो उसका आंसर क्या होगा? क्या वो हमारा आवेग कहलाता है, क्या वो हमारा संवेग कहलाता है, हमारी चाल कहलाती है, है ना। फटाफट बताइए भाई कि वो हमारा क्या कहलाता है। संवेग कहलाता है, आवेग कहलाता है, चाल कहलाता है, या इनमें से आंसर है ही नहीं, कुछ और कहलाता है। ठीक है, जिन लोगों ने वीडियो को बहुत अच्छे से समझा होगा बेटा, वो लोग फटाक से आंसर को पकड़ चुके होंगे कि इसका आंसर जो हो जाता है वो होता है हमारा इम्पल्स। हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा भी था कि जब हम बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए, बहुत शॉर्ट ऑफ इंटरवल टाइम के लिए हम एक फोर्स अप्लाई करते हैं तो उसकी हम लोगों ने यूनिट भी पढ़ी थी कि जो हमारा फोर्स होता है वो हम जो शॉर्ट टाइम के लिए अप्लाई करते हैं, मतलब न्यूटन सेकेंड, है ना, ये इसके यूनिट हो जाती है। और ये हमारा क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन का आंसर। तो मतलब जो हम शॉर्ट टाइम के लिए जो फोर्स अप्लाई करते हैं तो वो हमारा क्या हो जाता है, तो वो हमारा हो जाता है इम्पल्स। अब मुझे एक ओरली क्वेश्चन आप लोग मुझे अगर बताइए बेटा कि अगर कोई मोमेंटम दे रखा है, ठीक है, अगर हमें कोई मोमेंटम दे रखा है और उसमें अगर हम velocity को डबल कर देते हैं तो जो हमारा मोमेंटम हो जाएगा उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। ठीक है, क्वेश्चन है कि अगर कोई हमारा मोमेंटम है उसमें जब हम velocity को डबल कर देते हैं तो हमारे मोमेंटम पे क्या फ़र्क पड़ेगा। अगर क्वेश्चन दे रखा है व्हाट हैपन, चलिए आप लोग सोचते रहिए तब तक मैं क्वेश्चन लिख रही हूँ। What happen, what happen, what happen on momentum, on momentum if we double the velocity, double the velocity. ठीक, ऑप्शंस में आपको दे रखा है भाई, डबल हो जाएगा, डबल हो जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा, ठीक है, डबल हो जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा या सेम रहेगा, डबल हो जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा या फिर सेम रहेगा, और डी इन लोगों में से कुछ और होगा, मतलब चार गुना हो जाए, पाँच गुना हो जाए, है ना, या फिर जो है कि छः गुना हो जाए, कुछ ऐसी वैल्यू उसकी हो जाए। ठीक है, बताइए फटाफट कि जो हमारे velocity, अ, मोमेंटम होता है बेटा, अगर हम velocity की वैल्यू को डबल कर देते हैं तो हमारा जो, अ, मोमेंटम है, जो हमारा ये मोमेंटम है, इसके ऊपर क्या इफेक्ट करे पड़ेगा if we double the velocity. चलो आंसर बताओ भाई फटाफट, जिन लोगों ने ध्यान से इस चैप्टर को पढ़ा होगा वो इसको आंसर को फटाक से कर पाएंगे और इसका आंसर होगा डबल। अब बात आती है कैसे, हम तो पढ़ रहे हैं physics, तो हमें प्रैक्टिकल चीज़ें पता होनी चाहिए। तो बच्चों देखो, हम लोगों ने पढ़ा था कि जो हमारा मोमेंटम होता है, मोमेंटम क्या होता है, जल्दी से बताइए, मोमेंटम हमारा क्या होता था बच्चा? देखो मोमेंटम होता था हमारा मास इनटू velocity, यही होता था कि नहीं? ठीक है, तो मैंने क्या कहा कि जो हमारा मोमेंटम है बेटा वो किस पे डिपेंड करता है, हमारे velocity पे। तो क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, है ना। तो मतलब ये कह सकते हैं कि अगर इसको आप दो से गुणा कर देते हो तो आपका मोमेंटम भी तो दोगुना हो जाएगा, इसकी वैल्यू भी क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी। ठीक है, तो ये बात हो गई। इस तरीके से हमारे क्वेश्चंस बनते हैं कि अगर हमारा जो मोमेंटम है, अगर इसी तरीके से आपको क्वेश्चन दे देता कि यहाँ पे velocity को डबल किया है, अगर velocity को ट्रिपल करते तब भी हमारा, अ, जो मोमेंटम है क्या हो जाता, ट्रिपल हो जाता। उसी तरीके से अगर मास की वैल्यू को डबल करते तब भी मोमेंटम हमारा क्या हो जाता, डबल हो जाता। ठीक है, बात समझ में आई। तो ये चीज़ इस तरीके से, क्योंकि इसकी वैल्यू इस पर डिपेंड करती है। आ गई बात समझ में। तो बच्चों I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि जो हम लोग टॉपिक पढ़ रहे हैं उससे क्वेश्चंस कैसे हमारे एग्जाम में आते हैं। हालांकि ये सब क्वेश्चंस ऑलरेडी आए हुए हैं, लेकिन आपके कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए मैंने ये दिया है। बाकी आगे आने वाले वीडियोस में हम इस पर ढेर सारे क्वेश्चंस भी करेंगे। ठीक है, तो I hope कि ये चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। तो आज के जो क्लास है इसमें हम लोगों ने काफ़ी थॉरली जो है कि मोमेंटम, इम्पल्स के बारे में बात करी, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के भी बारे में बात करा, ठीक है। तो इस चैप्टर को आगे हम प्रोसीड करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज की क्लास के लिए हम इसको यहीं पे ओवर करते हैं, ख़त्म करते हैं, और आप लोग इसको रिवाइज़ करते रहिए ताकि आपको भूले नहीं, और आगे वीडियोस में जब मैं क्वेश्चन करवाऊँ तो आप लोगों को काफ़ी हेल्प में मिले, ठीक है। तो बाकी आप लोग खुश रहिए, पढ़ते रहिए, ठीक है। Thank you.